Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is SAHIL MALIK, your host and your vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि डॉग की बॉडी के अंदर कई बार Seizures वगैरह डेवलप होने स्टार्ट हो जाते हैं, यानी जिनको हम झटके बोलते हैं, Epilepsy बोलते हैं या Epilepsy भी हम इसको बोल सकते हैं, जिसमें क्या होता है आपके डॉग को मिर्गी आनी स्टार्ट हो जाती है, जिसको हम मिर्गी के दौरे बोलते हैं। तो बेसिकली ये जो मिर्गी आने के पीछे बहुत सारे रीजन होते हैं। मेन रीजन तो ये होता है सीएनएस के अंदर, यानी जो ब्रेन जो होता है उसके अंदर किसी भी नर्व सेल में कोई किसी तरह का कोई डैमेज हो जाना या किसी तरह का कोई डिस्टर्बेंस हो जाना, तो बेसिकली वो कहलाती है हमारे पास जो Epilepsy, जिसको हम Seizures भी बोल सकते हैं। यानी बॉडी काफी ज्यादा मात्रा में एक टाइप की हम बोलते हैं ना, वो बहुत ज्यादा मात्रा में एक्टिविटी करना स्टार्ट कर देती है, यानी हाइपर एक्टिविटी करना स्टार्ट कर देती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उसके लिए हमको एक सिरप हम, हम, हमको हमारे डॉग को देनी पड़ती है। तो बेसिकली वो जो सिरप है आज मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों मैं सबसे पहले यही आपको ये बताऊंगा कि इस सिरप का यूज करने से पहले आपको अपने नियर बाय वेटनरी डॉक्टर की सलाह पर ही इस सिरप का यूज करना है और उनसे कंसल्टेशन पाके ही इनकी ये जो सिरप है इसका यूज करना है, बिकॉज आपको ये सिरप ऐसे नहीं मिलेगी, आपको नियर बाय वेटनरी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से ही मिलेगी और जो उपलब्ध करवा दे आपको इजीली उनके पास से मिलेगी, आपको ऐसे नॉर्मली नहीं मिलेगी, वेटनरी डॉक्टर के पास ही अवेलेबल मिलेगी। तो प्लीज आप अगर आपके डॉग की बॉडी के अंदर किसी भी तरह की कोई भी यानी Seizures जैसी डेवलप हो रही है तो इमीडिएटली आपको अपने नियर बाय वेट से जरूर कंसल्ट कर लेना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वो सिरप कौन सी है जो कि इस सिचुएशन के अंदर आपके डॉग को झटकों से बचाएगी, आपके डॉग को Seizures से बचाएगी, आपके डॉग को मिर्गी से बचाएगी, वो है Gardenal Syrup, जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। बेसिकली Gardenal Syrup इसके अंदर 20 mg यानी 5 ml की ये प्रेजेंस में आती है, यानी जिसकी हम कंपोजिशन बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये जो मेडिसिन है जो गार्डिनल है, आपने सुना होगा कि canine distemper जब एक नामक बीमारी हो जाती है, जो कि वायरल एक बीमारी है, आपके डॉग की जो नर्वस सिस्टम उसके ऊपर काम करती है और उसको डैमेज भी कर देती है। तो बेसिकली ये जो गार्डिनल जो मेडिसिन है ये बार्बिटुरेट्स नाम की ड्रग्स के जो ग्रुप्स होते हैं उनके अंदर आता है। इसके अंदर बेसिकली जो साल्ट है वो है फिनोबार्बिटोन। तो बेसिकली मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो गार्डिनल है आपके डॉग को हेल्प करेगी ताकि वो फाइट कर सके Seizures के अगेंस्ट। और बेसिकली इसका अगर मैं आपको यूजुअली काम बताऊं तो इसका काम होता है बेसिकली एक टाइप का सेडेटिव्स का काम करती है, Epilepsy को ठीक करता है और साथ में Seizures को भी ठीक करता है। फिनोबार्बिटोन इसके अंदर साल्ट है, तो बेसिकली ये एक टाइप का सेडेटिव का काम करेगी। सेडेटिव मतलब शांत करना। आपने सुना होगा सीक्वल नाम का एक इंजेक्शन आता है, वो भी एक सेडेटिव होता है। तो वैसे ही गार्डिनल नाम की एक सिरप भी आती है, वैसे टैबलेट भी आती है, लेकिन मैं आपको सिरप बता रहा हूँ, dogs और cats में सिरप बेस्ट है, ठीक है। तो आपके जो डॉग के अंदर जो जितनी भी जो एक्टिविटी हो रही है उसको स्लो डाउन करने के लिए Gardenal Syrup दी जाती है इस सिचुएशन के दौरान। बेसिकली ये क्या करता है, जो ब्रेन की जो एक्टिविटी होता है उसको स्लो डाउन कर देगा और आपका डॉग फील करेगा एकदम यानी स्लीपी, और बहुत ज़्यादा मात्रा में डिजीनेस भी उसकी बॉडी के अंदर आएगी। तो बेसिकली ये जो सिरप है आपको देनी कब कब है आपको ये भी पता होना चाहिए, तो मैं ये भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो कई बार ना कुछ सिम्टम्स आपके डॉग की बॉडी के अंदर देखने को मिलते हैं, एक कंफ्यूजन सी आती है आपके डॉग की बॉडी के अंदर, जिसमें गाइस क्या होता है, आपका डॉग कई बार आपको रिकॉग्नाइज भी नहीं कर पाता, यानी आपको पहचान नहीं पाता। आप उसको खाना दे रहे हो वो खाना नहीं खाएगा, नखरे करेगा और वो एक तरफ कोने में जाके बैठ जाएगा और सो जाएगा, अपनी बॉडी को बिल्कुल ही सिकुड़ के रख लेगा। तो सबसे पहला तो सिम्टम आपको यही नजर आता है। दूसरा अनकंट्रोलेबल, इसमें क्या होता है आपका डॉग बिल्कुल ही कंट्रोल में नहीं आएगा, यानी उसका कोई ना कोई सीएनएस का जो पार्ट है वो डैमेज हुआ है, अपसेट हुआ है, जिसकी वजह से ऐसी एक्टिविटी कर रहा है। आपके डॉग की बॉडी के अंदर किसी तरह की कोई जर्किंग मूवमेंट आ रही है तो उसमें भी हम इसका यूज़ करते हैं। अगर आपके डॉग का अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा लॉस हो चुकी है तो आप उसमें भी दे सकते हो। अगर आपका डॉग फियर से संक्रमित है, यानी वो डर रहा है किसी चीज़ से और साथ में एंग्जाइटी है उसको, किसी टाइप की एंग्जाइटी मतलब वो किसी तरह की चिंता में है, स्ट्रेस में है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो। बिकॉज canine distemper के अंदर ऐसा ही होता है, झटके आने स्टार्ट हो जाते हैं डॉग की बॉडी के अंदर, तो Gardenal Syrup जो है वो सजेस्ट की जाती है, बिकॉज वो नर्व सेल्स के ऊपर काम करती है और आपके ब्रेन को स्लो डाउन कर देगी। तो बेसिकली मेरे प्यारे दोस्तों, इसके अगर मैं बताऊं कि फायदे हैं तो फायदों के साथ साथ नुकसान भी हैं। तो वो नुकसान कौन कौन से हैं ये भी सुन लीजिए, बड़े ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। सबसे पहले तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका डॉग ना उल्टी लाइक फीलिंग करेगा। उल्टी मतलब वोमिटिंग, वोमिटिंग यानी उल्टी करना, यानी अंदर का जो कंटेंट है वो बाहर निकाल देना। उसमें क्या होगा, आपके डॉग में नोजिया की फीलिंग नजर आएगी, ड्राउसीनेस का आपका डॉग शिकार हो जाएगा, साथ में हाइपर एक्टिविटी हो सकती है, डिप्रेशन में भी जा सकता है, साथ में कुछ डायरिया जैसे सिम्टम, एनोरेक्सिया हो सकता है यानी लॉस ऑफ एपेटाइट हो सकती है, साथ में ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो सकता है, और बेसिकली उसके अंदर कुछ फियर जैसे एक सिम्टम्स नजर आएंगे कि वो डरा हुआ सा लग रहा है, एक सिकड़ा हुआ सा लग रहा है, एक कोने में जाके बैठ जाएगा, दुबला पतला सा आपको फील होगा, यानी कमजोर फील होगा, खाना भी नहीं खाएगा। तो ये कुछ साइड इफेक्ट है जो इस मेडिसिन के आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन साइड इफेक्ट से ज्यादा इसके बेनिफिट्स हैं। बिकॉज मेरे प्यारे दोस्तों, जब किसी भी डॉग को canine distemper हो जाता है तो उसके अंदर इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, बिकॉज ये मेडिसिन डायरेक्टली वर्क करती है सीएनएस के ऊपर। तो सीएनएस के ऊपर वर्क करेगी तो स्पेशली क्या काम होगा, आपके डॉग की बॉडी के अंदर जो भी जो जर्किंग मूवमेंट जो डेवलप हो रही है, seizures वगैरह आ रहे हैं, वो कंट्रोल में आ जाएंगे, वो शांत हो जाएंगे। और एक खास बात ये बता दूं, जब आप अपने डॉग को ये पिलाओगे अपने डॉग की प्रिस्क्रिप अपने वेटनरी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से, तो मेरे प्यारे दोस्तों उस सिचुएशन में क्या होगा, आपका जो डॉग है ये पीने के बाद स्लीपीनेस फील करेगा, यानी वो सोएगा बिल्कुल। आप इसे घबराना मत, ये लाजमी है, इस मेडिसिन के बाद वो सोता ही सोता है, बिकॉज ये सेडेटिव होते हैं। इसमें क्या होता है, स्लीपिंग आती है आपके डॉग को बहुत ही ज्यादा मात्रा में। अब मैं बात कर लेता हूं मेरे प्यारे दोस्तों इसकी डोज रेट की। वैसे तो मेरे प्यारे दोस्तों अगर मैं इसकी डोज रेट के बारे में आपको बताऊं तो आपके जो वेटनरी डॉक्टर जो भी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग आपको सजेस्ट करेंगे आपको उसको फॉलो करना है, लेकिन मैं आपको अप्रोक्स आइडिया बता रहा हूं, लेकिन आपको इसको फॉलो बिल्कुल नहीं करना। अप्रोक्स आइडिया के हिसाब से बताऊं तो 35 से 40 केजी अगर आपके डॉग का बॉडी वेट है, आपके डॉग की बॉडी के अंदर अगर seizures वगैरह डेवलप हो रहे हैं तो आप इस सिरप को 5 एम एल दे सकते हो।
और मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप इसको लीवर टॉनिक की तरह, कैल्शियम सिरप की तरह डेली दे रहे हो, नहीं, इसको उसी टाइम देना है जिस टाइम आपके डॉग की बॉडी के अंदर seizures वगैरह डेवलप हो रहे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेना, कान खोल के सुन लो, आपको ऐसा नहीं देना कि नॉर्मल आप डेली इसका इस्तेमाल कर रहे हो। और आपको ना इसका टाइम फिक्स कर लेना है, यानी आपने शाम को दिए तो उसको शाम को ही दोगे आप, आप उसको चेंज बिल्कुल भी नहीं करोगे। तो ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने एडिशनली ऐड किया मेरी तरफ से, बिकॉज मैंने ये चीज़ ऑब्जर्वेशन की है, तो इसलिए मैं आपको ये सजेशन दे रहा हूँ। तो घबराने वाली बिल्कुल बात नहीं है। अगर आपके डॉग की बॉडी के अंदर किसी तरह का seizures वगैरह डेवलप हो रहा है तो इमीडिएटली आपको नियर बाय वेट्स के पास जाना है, वहां से कंसल्टेशन पाके एक अच्छा एक प्रॉपर एक टाइम पे TREATMENT करवाना है और आपको अपने डॉग की जान को बचा लेना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आशा यही करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए नॉलेजफुल रही होगी। आपको एटलीस्ट कम से कम पाँच परसेंट तो नॉलेज हुई होगी कि मुझे इस सिचुएशन में मेरे डॉग के साथ क्या करना चाहिए, और आपको इस मेडिसिन के बारे में मैंने एक अच्छा एक रिव्यू दे दिया है। तो मैं आशा करूंगा आज की जो वीडियो हमने बनाई है आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।